Hello viewers, welcome back to Kusum's kitchen. आज मैंने बनाई है मसालेदार पालक पूरी, यानी कि spinach poori. और यहाँ देखें कितनी एकदम बलून की तरफ फुली फुली पूरियाँ बनी हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी किस तरह से मैंने बनाई है। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बंच बना सॉरी एक बंच palak लिया है, यानी कि spinach, और तीन चार हरी मिर्च ली है और एक टुकड़ा यहाँ पे मैंने अदरक का लिया है। इन सभी को हम एक साथ एक ग्राइंडर जार में डाल लेंगे और इसका एक प्योरे बना लेंगे। palak के पत्ते जो हैं उन्हें मैंने कट करके इसमें डाला है और इसका प्योरे बिल्कुल रेडी है। याद रखें कि ये जो प्योरे है वो बिल्कुल फाइन होना चाहिए और इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला था। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आटा गूंदना। यहाँ मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया, इसमें डाला है हाफ स्पून सॉल्ट, यह है करिएंडर पाउडर वन स्पून, हल्दी पाउडर यानी कि turmeric powder one fourth spoon, red chilli powder one fourth spoon. Red chilli powder बिल्कुल ऑप्शनल है क्योंकि हमने ग्रीन चिली भी इसमें डाला था। अब हम इसमें जो spinach का प्योरी बनाया था हमने, यानी कि palak का प्योरे, उसे इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद जैसे हमको ज़रूरत लगेगी उस उसके अकॉर्डिंग हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और उससे एक अच्छा सा आटा गूंद लेंगे। आटा हमें जो है पूरी या पराठे की तरह जो आटा गूंदते हैं उसी कंसिस्टेंसी का चाहिए, तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए और बहुत हार्ड भी नहीं। थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करना है और आटा गूंदते जाना है। एक साथ हमें बहुत सारा पानी नहीं डालना है, अदरवाइज़ जो हमारा आटा है वो पेस्ट बन जाएगा और हमें इसका पेस्ट नहीं बनाना है। अच्छे से नीट कर लें, अच्छे से मिक्स करें, अच्छे से नीट करें और उसके बाद जो हमारा डो है वो ऑलमोस्ट रेडी है। तो डो रेडी है। अब मैं इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा करके इसे 20 मिनट के लिए कवर करके एक तरफ रख दूंगी। इसे ढक दें और रख देते हैं एक तरफ। 20 मिनट्स हो चुका है और हमारा डो है जो वो सॉफ्ट हो चुका है, बहुत हार्ड नहीं है, बहुत सॉफ्ट भी नहीं है। इसे एक सरफेस के ऊपर हमें इस तरह से 2 मिनट के लिए नीट करना है, यानी कि अच्छे से गूंदना है इसे, जिससे कि थोड़ा सा नरम हो जाए। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो विंडो के जस्ट नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे एक बार आप प्रेस कर लें, उसे चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। वीडियो और रेसिपी आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और सब्सक्राइब बटन के जस्ट पास में इस तरह का एक येलो कलर का घंटी का बटन है, उसे एक बार आप प्रेस कर लेंगे तो नेक्स्ट टाइम मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचेगा। आटा जो है उसे मैंने अच्छे से गूंद लिया है और इस तरह से रोल बना के उसकी छोटी छोटी सी हम लोइयाँ तोड़ लेंगे।
और इस तरह से बिल्कुल जिस तरह से मैं कर रही हूँ, अपने हाथों के बीच में एक लोई को लें, दबा करके, घुमा करके एक शेप दे दें उसको इस तरह का। और इन्हें मैंने बहुत बड़ा नहीं बनाया है और बहुत स्मॉल भी नहीं है, मीडियम साइज़ का है। तो यहाँ पर मैंने सारी लोइयाँ रेडी कर ली है। सरफे सरफेस के ऊपर मैं थोड़ा सा ऑयल अप्लाई किया है और रोलिंग पिन जो है उसके हेल्प से पूरियाँ बेलना स्टार्ट करूँगी। इसके लिए आपको पेड़े के ऊपर एक बार पिन चलाना है, उठाना है, फिर पूरी को नीचे रखना है, फिर उठाना है, फिर नीचे रखना है, फिर उठाना है, फिर नीचे रखना है। इस तरह से करते हुए हम धीरे धीरे से पूरी बेल लेंगे। सारी पूरियाँ हमें इसी तरह से बनानी है। अगर आपको लगता है कि रोलिंग पिन के ऊपर थोड़ा सा भी पूरी स्टिक हो रहा है तो हल्का सा ऑयल आप रोलिंग पिन पर भी लगा लें। इसी तरह से हम सारी पूरीज़ बना लेंगे। ये पूरीज़ बहुत healthy होती है, बच्चों के लिए आप lunch बॉक्स में बना लें, अपने लिए बनाएं, या फिर अगर कहीं बाहर जा रहे हैं आप सफ़र के लिए या फिर कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो इसे अपने आप अपने साथ टेक अवे कर सकते हैं। और इसमें मसाला है और तो इसके लिए आपको किसी सॉस या किसी सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है, किसी अचार की ज़रूरत नहीं है। वैसे मैं आज अचार के साथ सर्व करने वाली हूँ, बट आप बिना किसी सॉस और सब्ज़ी के भी इसे वैसे ही खा सकते हैं। सारी पूरीज ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। मैंने ऑयल फ्राई करने के लिए पूरीज को हॉट होने के लिए रख दिया है और ऑलमोस्ट हॉट हो गया है। तो चलिए हम सारी पूरीज को एक एक करके फ्राई करना शुरू करते हैं। ऑयल हॉट है, काफ़ी हॉट होना चाहिए। मैंने एक पूरी को इसमें बिल्कुल स्लोली डाल दिया है और जैसे ही ये पूरी ऊपर आएगी, जैसे ये ऊपर आ गई है, एक स्पैचुला के यूज़ से आप इसे हल्का हल्का सा प्रेस करें। इस इसे प्रेस करने से ये फूल जाएगी और जैसे ही एक तरफ से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाती है, हम इसे टर्न कर लेंगे। गैस हाई फ्लेम पर है और ऑयल काफ़ी हॉट है, तो मैं यहाँ पर दूसरी जो पूरी है उससे भी इसी वक्त इसमें डाल देती हूँ। और एक बार जैसे ये पूरी ऊपर आती है, आ गई है ऊपर, मैं इसे बहुत लाइट हैंड से प्रेस करूँगी। और यहाँ देखिए हमारी पूरी जो है वो बिल्कुल बलून की तरफ फूल गई है। पहली पूरी ये देखिए कितनी गजब की पूरी बनी है, एकदम मस्त खुशबू आ रही है और सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसी तरह से हम बाकी की पूरीज को एक एक करके इसमें डालेंगे और फ्राई कर लेंगे।
जैसे ही पूरी का कलर गोल्डन ब्राउन होता है, इस तरह से टर्न कर लें और दूसरी तरफ से फ्राई करें। यहाँ देखें कितनी गज़ब की हमारी पूरी बिल्कुल बनकर रेडी हो गई है। पालक की पूरी बिल्कुल रेडी है। तो एंजॉय करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और thanks for watching my video.